Corona के बढ़ते प्रकोप के बीच सरकारी और निजी अस्पतालों में भीड़ बढ़ रही है, जिसके चलते सामान्य रोगियों को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। इन बातों को समझते हुए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने एक नई पहल की शुरुआत की है, जिसके चलते जरूरतमंद मरीजों को मुफ्त में ऑनलाइन चिकित्सा प्रदान की जाएगी।
कोविड के बढ़ते प्रकोप ने सरकारी और निजी अस्पतालों में भीड़ बढ़ा दी है। चिकित्सा व्यवस्था भी इसके चलते बाधित हो रही है, जिसकी वजह से सामान्य रोगियों को बहुत परेशानियों का सामना हो रहा है। कोविड के हल्के लक्षणों वाले कोविड के रोगियों को चिकित्सा उपचार प्राप्त करने में बड़ी कठिनाई हो रही है। इसके अलावा सर्दी, खांसी, बुखार और अन्य सामान्य स्वास्थ्य समस्याओं वाले नागरिकों को समय पर चिकित्सा उपचार नहीं मिल पा रहा है। इसको देखते हुए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने nagpur महानगर पालिका के साथ मिलकर इस समस्या को हल करने की पहल की है। इस सामाजिक पहल के तहत जरूरतमंद रोगियों को मुफ्त ऑनलाइन चिकित्सा प्रदान की जाएगी। जिन रोगियों को उपचार के लिए चिकित्सक के पास जाने की आवश्यकता नहीं है या जिन्हें स्वास्थ्य संबंधी सामान्य शिकायतें हैं, वे इस सेवा का लाभ उठा सकते हैं। nagpur शहर के कई डॉक्टर इस धर्मार्थ कार्य में भाग ले रहे हैं। इस पहल के चलते निश्चित ही लोगों को लाभ मिलेगा, ऐसी संभावनाएं जताई जा रही है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार, BC news nagpur.